दोस्तों, आज मैं बहुत दिन के बाद jugaadaajtak में आपका स्वागत है। और बहुत दिनों के बाद मैं सोच रहा था कि वीडियो डालूं डालूं, कुछ व्यस्तता के कारण मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था। तो आज मैं लेके आया हूँ low pass filter, जिसका मैं आज अनबॉक्सिंग करूँगा और देखूँगा कि क्या इसके अंदर है और कितने वोल्ट पे ये काम करता है। तो आइए देखते हैं, इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। इसे मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगवाया है और मुझे ये पड़ गया थ्री हंड्रेड फिफ्टी सेवन रुपीज़ का। तो देखते हैं, इसे मैं रैपर खोल चुका हूँ और सिर्फ आपके दिखाने के लिए मैं ये ओपन कर रहा हूँ। तो बहुत छोटा सा बोर्ड है, पिक्चर में तो लगा बहुत बड़ा बोर्ड है, लेकिन ये है छोटा बोर्ड, ये देखिए। और फ्लिपकार्ट वालों ने उतनी अच्छे से पैकिंग नहीं की हुई है और ये ढीला वाला थोड़ा सा है, तो मैंने इसे बाद में ठीक ठाक कर लिया। और ये देखिए, ये है बोर्ड और इसमें एक ओपेम आईसी दे के बनाया हुआ है। ये देखिए, ओपेम आईसी दे के ये बनाया हुआ है और एक रेगुलेटर लगा दिया गया है और एक इंडिकेशन के लिए एक एलईडी लगाई गई है। और इसमें रेक्टिफायर चार डायोड चार हज़ार सात दे के बनाया हुआ है और एक फ़िल्टर हज़ार पच्चीस का लगाया हुआ है और दो पोटेंशियोमीटर दिए हुए हैं, एक है फ्रिक्वेंसी के लिए और एक है गेन के लिए। और ये एम बी कलेक्शन से आता है। और ये देखिए low pass filter, ये जीरो बारह पे चलने वाला है, केवल जीरो बारह एसी सप्लाई। और एसी को ये डीसी करने के लिए यहाँ पे रेक्टिफायर लगाया गया है। और एम बी कलेक्शन जैसे मैंने बताया बहुत ठीक ठाक ही है, लेकिन इसके दाम के अनुसार उतने इसमें पार्ट्स नहीं है। ठीक है, अगर ये मैं बनाने जाऊँ तो ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये के अंदर में आ जाना चाहिए था मुझे, सौ रुपये के अंदर में, क्योंकि मैंने इसे एक low pass filter बना रखा है पहले से बैरो बोर्ड पे, तो मुझे तीस, तीस रुपये तक, तीस से पैंतीस रुपये तक खर्च आए थे। और ये तीन सौ सैंतालीस, थ्री फिफ्टी सेवन रुपीज़ का मुझे ये पड़ा है। तो मुझे यही देखना था कि इसमें और जो मैं बनाया था उसमें क्या अंतर है, साउंड का, बेस का, क्या दोनों में डिफरेंस है। तो यही है वीडियो आज का। और आपका इस टेस्टिंग वीडियो इसका देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में लिखें और बताएँ कि इसका टेस्टिंग वीडियो मैं देखना चाहता हूँ। तो चलिए आगे जाके देखते हैं, इसका एक दिन रिव्यू टेस्टिंग करूँगा इसको एम्पलीफायर में कनेक्शन करके। तो इसका सर्किट का कनेक्शन मैं बता देता हूँ। यहाँ पे दो एसी सप्लाई लगेंगे, यहाँ पे दो एसी सप्लाई, और ये है इनपुट का, यहाँ पे सी एन वन लिखा हुआ है, देखिए सी एन वन लिखा हुआ है, और ये सी एन टू यानी यहाँ पे आउटपुट लगेगा। इन यानी मोबाइल से जो आएगा या फिर जो भी सोर्स है ऑडियो सोर्स वहाँ से आएगा, और ये एम्पलीफायर में जाएगा जिससे सब वूफर आप चलाएंगे। तो और ये ठीक ठाक है बोर्ड, लेकिन उस दाम के अनुसार ये थोड़ा कॉस्टली पड़ता है। तो ये मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगवाया था और इसे देखते हैं फिर लगा के, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और सब्सक्राइब भी कर लीजिए, लाइक भी कीजिए, कमेंट्स कीजिए कि इसका इसका वीडियो आप टेस्टिंग का वीडियो देखना चाहते हैं। धन्यवाद।